सदर विधायक मनीश असीजा के लेटर पैट का आधार क्याम्प में नहीं कोई महत्व गरीब मजदूर व्यक्ती को धक्का मार कर भगाया सदर विधायक के आधार क्याम्प में लोगों के साथ हो रहा पक्षपात लोगों ने लगाया आरोप अगर आपकी है जुगार तो आपका भी बन जाएगा आधार एक व्यक्ती ने लगाया आरोप पुलिस भी मार कर भगा रही है बाहर जन्पत फिरोजाबाद के लोगों की आधार कार्ड की समस्या बहुत ही गंभीर बनी हुई थी इसी को देखते हुए सदर विधायक मनीश असीजा ने एक महीने के लिए आधार कार्ड बनाने के लिए आशीरवाद पहलेस में कार्य शुरू किया लेकिन वहां मीडिया के देखते ही लोग तरह तरह के आरोप लगाने लगे यहां तक की विधायक जी के लेटर पैट का ही उन्ही के कैम्प में महत्व नहीं समझा गया और व्यक्ती को धक्का मार कर बाहर निकाल दिया साथ ही लोगों ने आरोप लगाया कि यहां चेहरा देखकर टोकन देने का काम हो है जिनकी जुगार है उनका आधार कार्ड बन है वही बिना जुगार वाले को एकांत में धूप में बैठे नजराय साथ ही एक व्यक्ती ने पुलिस द्वारा गाल पर चाटा मारने एवं भगा देने का आरोप लगाया जबकि भी सेकरों की तादात में उमर रही है लेकिन दो ही मशीन प्रयोग में लाई जा रही है जबकि आज से चार मशीन लगाने की बात कहीं जा रही थी वह देखा है ते लिवारे ते लेटर किसा का ही तुम्हें पार्श द्वाव धिकाव नर्जिया किसका क्रिक्षिक कर दर क्या जबकि अपने दिखाया नंद मेलम नल बड़िया कियाak धिया नहीं आपने देखाया है यह तूंसे प्रति नहीं प्रतिय देखाई धिक्ड़ ढाइध मकांव सबति चाने हों क्या है थी हुआ बढ़ें पिंटने पेश्वाणी यह थो आप त्युति उस बनना हिए उस्वाठ को यह ऐना ऐसेद पर कानी आपी बहुर दिखाँ त्युक्षित ही उपर दिखाऊ कितने दिन हो गई क्या करते हो बेंदारी क्या हुआ देख रहे हैं पुलिस खड़ी देख रही है क्या हुआ दो बार जक्का मारा है से महला में दो बार जक्का कितने बच्चे थे आपको चार पच्चा मेरे दव गई हमें कितने यह जाए दे हैं अपनी सिपारस के टोकन दिया रहा है बरीकन अगला से तारिक आले सब्चीत दे रहे हैं आपने टोकन पता ही नी चलिए अपर टका देखने के मत्वला आपका तुम तुम कुछ नी कर पायों कुछ कि उचेश में टोकन दोकन दी हैं यह ना मयां अब क क्या ना चे मैं चंट्ट्रा जी खां से आई मेरी मेला पत्नी बढ़ी जेस साइज दब गई वीजघ जयसे यह अट वालह सारे भीड मेरे उपर अमा से आई आ यहां फिर अम्हा फिर आमी ली लीजखा लैगा मज़ें तो बीछ है अदार थे जा अपर थे या बिल्कुल सा तो तो बहुट पर नेका मतलब पुछपाट हो रहा है नहीं घुट हो बिलकुल फाज़